आज हम आप लोगों के लिए पंचतंत्र की कहानी लेकर आए हैं। इस कहानी का नाम है ब्राह्मण का सपना। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक वक्त की बात है, किसी शहर में एक कंजूस ब्राह्मण रहता था। एक दिन उसे भिक्षा में जो सत्तू मिला, उसमें से थोड़ा खाकर बाकी का उसने एक मटके में भरकर रख दिया। फिर उसने उस मटके को खूंटी से टांग दिया और पास ही में खाट डालकर सो गया। सोते सोते वो सपनों की अनोखी दुनिया में खो गया और विचित्र कल्पनाएँ करने लगा। वो सोचने लगा कि जब शहर में अकाल पड़ेगा तो सत्तू का दाम सौ रुपये हो जाएगा। मैं सत्तू बेचकर बकरियाँ खरीद लूँगा, बाद में इन बकरियों को बेचकर गाय खरीदूँगा। इसके बाद भैंस और घोड़े भी खरीद लूँगा। कंजूस ब्राह्मण कल्पनाओं की विचित्र दुनिया में पूरी तरह खो चुका था। उसने सोचा कि घोड़ों की अच्छी कीमत पर बेचकर खूब सारा सोना खरीद लूँगा। फिर सोने को अच्छे दाम पर बेचकर बड़ा सा घर बनाऊँगा। मेरी संपत्ति को देखकर कोई भी अपनी बेटी की शादी मुझसे करा देगा। शादी के बाद मेरा जो बच्चा होगा, मैं उसका नाम मंगल रखूँगा। फिर जब मेरा बच्चा अपने पैरों पर चलने लगेगा तो मैं दूर से ही उसे खेलते हुए देखकर आनंद लूँगा। जब बच्चा मुझे परेशान करने लगेगा तो मैं गुस्से में पत्नी को बोलूँगा और कहूँगा कि तुम बच्चे को ठीक से संभाल भी नहीं सकती हो। अगर वह घर के काम में व्यस्त होगी और मेरी बात का पालन नहीं करेगी, तब मैं गुस्से में उठकर उसके पास जाऊँगा और उसे पैर से ठोकर मारूँगा। ये सारी बातें सोचते सोचते ब्राह्मण का पैर ऊपर उठता है और सत्तू से भरे मटके में ठोकर मार देता है, जिससे उसका मटका टूट जाता है। इस तरह सत्तू से भरे मटके के साथ ही कंजूस ब्राह्मण का सपना भी चकनाचूर हो जाता है। इस कहानी से सीख हमें यह मिलती है कि किसी भी काम को करते वक्त मन में लोभ नहीं आना चाहिए। लोभ का फल कभी भी मीठा नहीं होता है। साथ ही सिर्फ सपने देखने से सफलता नहीं मिलती, इसके लिए मेहनत करना भी ज़रूरी है।